हाई दोस्तों मेरे इस वीटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप लोगों को चेहरे में रोनक बराने की कुछ घरेलू नुसका से जानकारी देने की कोशिश करूँगा सबसे पहले कोई भी आप क्रीम लगाते हैं तो बाजार में बहुत महंगी महंगी किरिम आया करता है अगर आप नेचुरल चीज लगाना चाहते हैं और घरेलू नुसका से अपने चेहरे में रोनक बराना चाहते हैं तो सबसे पहले कच्ची हल्दी उसको अच्छी तरह से पीस कर रात में सोने से एक घंटा पहले मुँपर लगाना चाहिए लेकिन लगाने से पहले मुँ को किसी साबुन से साफ कर लेना चाहिए फिर मुँ पोच कर कच्चे हल्दी का जो पेष्ट बनाए होंगे आपने उसको लगाएं उसको लगा कर पूरी रात बार रहने दे फिर सुबह हलके गुनगने पानी से या ठंडी पानी से भी दो सकते हैं अगर आप ऐसा रेगुलर करेंगे तो आप कुछ ही दिनों में देखेंगे के चेहरे में एक कुद्रती रोनक आ गई है और दूसरी बात ये है कि छोटे छोटे फुंसियां भी हुआ करता है किसी किसी के चेहरे में तो वो भी फुंसी होना भी बंद हो जाएगा क्योंकि हल्दी का खास तोर पर जो कच्ची हल्दी है उसका बहुत ज्यादा फाइदा है दूसरा नारियल का पानी पीना चाहिए नारियल का पानी पीने से चेहरे में रोनक आता है पूरे सरीर में रोनक आता है लेकिन खास तोर पर चेहरे में ज्यादा इफेक्ट आता है और पेट भी अच्छा रहता है बहुत बार ऐसा भी होता है जिनको कब्स की सिकायत हो बदहजमी की सिकायत हो तो उसके इस पोजीशन पे काले काले छाईया हो जाती है और फूंसिया भी निकल आते हैं चाहे लीबर गरम होने की कारण हो या पेट की किसी भी समस्या के कारण हो तो आप अगर नारियल का पानी पीते हैं तो सारे पेट के मेंटेनस को ठीक रखता है ठीक रखने के ही कारण आपके चेहरे पर रोनक आया करता है तो दोस्तो ये दो चीज है पहला चीज कच्ची हल्दी को पीस कर सोने से एक गंटा पहले अपने मूँ पर लेप करें फिर सुबह को दो डाले और दूसरा चीज है खाली पेट नारियल का पानी पीए इस से चेहरे में रोनक आती है आते हैं